कहते हैं धोखा भी बादाम की तरह होता है, जितना खाओ अक्ल उतनी आती है। आज जब एक तरफ नीतीश कुमार खड़े हैं और दूसरी तरफ अमित शाह और नरेंद्र मोदी का जिक्र हो रहा है, तो हम बात करेंगे दरअसल उन चार बिंदुओं पर जिसमें तीन तो सीधे सीधे नीतीश कुमार की तरफ से आते हैं, वो वजह, वो कारण जिसकी वजह से यह महागठबंधन टूटा है, और एक वजह जो है वो दिग्गज बता रहे हैं या BJP के कद्दावर नेता बता रहे हैं कि एक वजह इधर भी थी उनको इधर लाने की, यानी नीतीश कुमार को इधर लाने की। सबसे पहले तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के एक फोन कॉल से एक तरीके से क्लाइमेक्स पूरा का पूरा हमारे सामने है, क्योंकि नीतीश कुमार ने तब तक राजभवन जाने का फैसला नहीं किया था जब तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का फोन नहीं आया। जानकारी इस बात को लेकर के भी दी गई कि कर्पूरी ठाकुर को लेकर के जो बात भारत रत्न को लेकर के सामने आनी चाहिए थी, वो भी नीतीश कुमार तो ये चाह रहे थे कि प्रधानमंत्री उनको फोन करेंगे, लेकिन प्रधानमंत्री ने उनको फोन करने की जगह कर्पूरी साहब के बेटे को फोन किया जो कि सांसद हैं, और उन्हीं को इस बारे में सीधे-सीधे जानकारी दी गई कि आपके पिता को भारत रत्न दिया जा रहा है। इसके बाद नीतीश कुमार ने जिस तरीके से खुले मंच से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ की, वहां से कहीं ना कहीं ये पूरे तरीके से, देखिए सुगबुगाहट उससे पहले भी थी, जब लल्लन सिंह को हटाया नीतीश कुमार ने, बात वहां से भी चल निकली थी, लेकिन यहां से कहीं ना कहीं मामला साफ हुआ कि अब कुछ ना कुछ होने जा रहा है। तो होने क्या जा रहा है, क्योंकि नीतीश कुमार को लेकर के बार-बार चाहा तो यह जा रहा था कि नीतीश कुमार नरेंद्र मोदी से मिले, बात हो, क्योंकि एक तारीख है 25 मार्च 2022, योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के तौर पर दूसरी बार शपथ ले रहे थे। जितना नीतीश कुमार के चेहरे पर मुस्कान उस रोज थी, उसके बाद कभी नहीं देखने को मिली, खासतौर पर BJP के नेताओं के साथ। अब शायद देखने को मिल जाए जब वो शपथ ले, लेकिन उसके बाद कई बार ये मौके आए और 25 अगस्त 2022 की एक तारीख थी और फिर 9 अगस्त की एक तारीख थी जब उन्होंने गठबंधन तोड़ दिया। इसके बाद जब महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का विदाई कार्यक्रम था, उसमें भी नीतीश कुमार को बुलावा भेजा गया, नीतीश कुमार मिलने नहीं आए। उसके बाद नई राष्ट्रपति बनी द्रौपदी मुर्मू, उनको लेकर के भी जब उनका स्वागत कार्यक्रम रहा तब भी नीतीश कुमार को बुलावा गया, तब भी नहीं आए, तब भी कन्नी काट ली। फिर एक सीएम वर्चुअल मीट हुई, ये अमित शाह की तरफ से कराई गई थी, इससे भी कन्नी काट ली गई। और उसके बाद नीति आयोग की तरफ से एक बुलावा गया था, वहां से भी जो है वो नीतीश कुमार ने अपने आप को एक तरफ रख लिया, यानी खुद को साइडलाइन कर लिया। अब बार-बार बातचीत यह होने की कोशिश हो रही थी कि नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी को एक मंच पर कैसे लाया जाए। जी ट्वेंटी का मौका था, यहां से पहली बार वो मुलाकात एक बार फिर से देखने को मिली जो नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी के बीच देखने को मिली।
काफी देर तक दोनों ने बातचीत की। सूत्र बताते हैं कि तकरीबन 18 मिनट की यह मुलाकात थी और इसके बाद जो सिलसिला आगे बढ़ा है कि रुकने का नाम नहीं ले रहा था। इसके बाद दबी जुबान पर हर कोई बात करने लगा, लेकिन यहां से भी बातें जो है ना वो बननी शुरू नहीं हुई थी। अब आते हैं उन तीन बिंदुओं में जिनके पहले तीन कारणों में नीतीश कुमार की वजह छुपी हुई है और आखिरी एक कारण BJP का अपना एक कारण भी है। पहली जो वजह थी वो टूट की वजह थी, क्योंकि नीतीश कुमार को बीते कुछ समय में यह लगने लगा था कि उनके छह से सात जो सांसद हैं कम से कम वो सीधे सीधे BJP का दामन थाम सकते हैं। यानी नीतीश कुमार को यह पता चल चुका था कि जेडीयू में एक बड़ी फूट पड़ने वाली है और यह बड़ी फूट उनका काम खराब कर देगी। इसी वजह से उन्होंने यह चुना कि क्यों ना एनडीए के साथ जुड़कर अब यहां से आगे बढ़ा जाए, क्योंकि जो काम एनडीए के साथ रहकर हो सकता है वो इंडी गठबंधन के साथ आप नहीं कर सकते। और यहीं से जो है वो पहला बीज पड़ा जहां से आप नीतीश कुमार को नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेते हुए देखेंगे। इसके बाद दूसरी वजह यह भी थी कि जब सारे के सारे समीकरणों को जुटाया गया, मिलाया गया, तो यह बात भी समझ में आई, और यह बात सिर्फ नीतीश कुमार को समझ में नहीं आई, यह बात जब अंदर खाने सर्वे किया गया तब यह बात भी समझ में आई कि जो नतीजे आप एनडीए के साथ जाकर हासिल कर सकते हो वो नतीजे आपको आरजेडी, कांग्रेस या वाम दल मिलकर एक साथ लाकर नहीं दे सकते। सीधी सी बात, आप जिन आंकड़ों तक, जिस सफलता पर एनडीए के गठबंधन के साथ पहुंच सकते हो, वहां इन बाकी सारे दलों के साथ नहीं पहुंच सकते। यह दूसरा कारण था जब जिसने नीतीश कुमार को पूरी तरीके से ट्रिगर कर दिया कि कुछ सोचना पड़ेगा, पलटी मारनी पड़ेगी। इसके बाद जो तीसरा सबसे प्रमुख कारण था वो था इंडी गठबंधन में उनकी ख्वाहिशों का पूरा ना होना, उनकी जो चाहते थी वो पूरी नहीं हो पा रही थी। एक तो उन्हें चेहरा नहीं नियुक्त किया गया, क्योंकि नीतीश कुमार की हमेशा से एक ख्वाहिश रही है कि एक तरफ लड़ाई के अगर बीच में किसी ने मैदान को बीच हिस्से में बांट लिया है तो उसके एक तरफ नरेंद्र मोदी अपनी सेना के सेनापति रहे और दूसरी तरफ जो है वो मैं रहूं। यह लड़ाई जब तक आमने सामने की नहीं होगी तब तक नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी, जब तक ये आमने सामने की बात नहीं होगी तब तक नीतीश कुमार को मजा नहीं आ रहा था। और यहीं से पहली फूट पड़ी इंडी गठबंधन को लेकर के, और उसके बाद उन्हें कन्वीनर की बनाने की भी बात कही गई, लेकिन उनसे ऊपर कहीं ना कहीं आप Mallikarjun Kharge को बैठा रहे थे, अलग-अलग चीजें सामने निकल कर आ रही थी। और वो नीतीश कुमार जो पिछले साल इन सारे दलों को एक साथ लाए थे अगेंस्ट नरेंद्र मोदी, उन्होंने इसको छोड़ा और सामने वाला पलड़ा ज्वाइन कर लिया एक तरीके से। आज आप सीधे तौर पर देख रहे हैं कि इंडी गठबंधन में जो फूट है वो पड़ चुकी है और इसमें अलग-अलग जगहों से, चाहे पंजाब से आम आदमी पार्टी का ऐलान हो, पश्चिम बंगाल से ममता बनर्जी का ऐलान हो, या फिर अब यहाँ बिहार में एंट्री करने से पहले नीतीश कुमार को लेकर के जो बयान सामने निकल कर आ चुके हैं, नीतीश कुमार ने जो क्लैरिटी दे दी है वो आपको सारे सच से जोड़ देता है। अब चौथी और सबसे जरूरी बात, चौथा जो बिंदु है वो BJP की तरफ से सामने निकल कर आता है। चौथे बिंदु में हम बात करेंगे BJP के उस इंटरनल सर्वे की जिसमें यह बताया गया है कि कैसे इस पूरे के पूरे मामलों में, देखिए जो पहले तीन कारण थे उन पहले तीन कारणों में सीधे तौर पर पता चल गया कि नीतीश कुमार को पार्टी में टूट का डर था। नीतीश कुमार को यह भी लग रहा था कि एनडीए के साथ अगर नहीं गए तो इस तरह के नतीजे नहीं आ पाएँगे जिस तरह के नतीजों के वो महत्वाकांक्षी हैं। तीसरी बात, उन्हें कहीं ना कहीं इंडी गठबंधन में वो सारी की सारी चीजें नहीं मिली जिसके वो इच्छुक थे। इन तीन कारणों ने नीतीश कुमार की तरफ से जो ये गठबंधन था इसको नो कह दिया। अब BJP की तरफ से जो इंटरनल सर्वे हुआ उसमें यह पता चला है कि 36 फीसदी जो अति पिछड़ा वर्ग है वो कहीं ना कहीं अभी भी नीतीश कुमार के साथ वेल अटैच्ड है, यानी उनके साथ पूरी तरीके से जुड़ा हुआ है। हम बार-बार इसको लेकर के बात करते हैं कि नरेंद्र मोदी की योजनाएँ जो है वो ग्राउंड जीरो तक पहुँच रही है, लेकिन बिहार में आते आते ये जो आंकड़ा था ये पलटी मार गया और इसीलिए BJP को भी ये लगा, जो लगातार नीतीश कुमार को लेकर के कैसे कैसे बयान दे रही थी वो सोशल मीडिया में आप सबने सुने होंगे, लेकिन उन सारी बातों के इधर भी BJP को लगने लगा कि अभी भी नीतीश कुमार में कम से कम वो आंकड़ा लाने की क्षमता है जो आपको याद होगा जो पिछला चुनाव था, आम चुनाव थे, उसमें 40 में से 39 सीटें जीत गए थे। अगर 39 या 40 तक पहुँचना है तो फिर नीतीश कुमार का साथ चाहिए होगा। यह कहीं ना कहीं दबी जुबान में BJP के अंदर भी बात थी कि आपको से यस टू नीतीश कुमार, यह बात सामने निकलकर आ रही थी और इसीलिए इस बार पहली बार BJP की तरफ से भी यह इशारा किया गया, जबकि तमाम बातें कही जा चुकी थी, तमाम विरोधाभास पब्लिक डोमेन में है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर के गृह मंत्री अमित शाह ने इसको लेकर के खुले मन से कह दिया था, उसके बावजूद भी आप चीजों को बदलता हुआ देख रहे हैं। इसकी वजह सिर्फ सियासी है। और देखिए, सियासत में कोई ना वफादार होता है ना गद्दार होता है, सियासत में लोग अवसरवादी होते हैं। सियासत में ना हम ये कह सकते हैं कि ये पलटू निकला ना वो पलटू निकला, ना इसने दरवाजा खोल दिया ना उसने दरवाजा खोल दिया। जहाँ समीकरण मिल बैठेंगे, जहाँ गणित जुड़ जाएगा, क्योंकि कोई भी नेता किसी पार्टी में किसी कमिटमेंट के साथ तो नहीं आता है, कोई डील तो साइन नहीं होती है कि भाई हम इस पार्टी के हैं और इस पार्टी के मरते दम तक रहेंगे। जहाँ पर अंक गणित फिट बैठ जाए, जहाँ पर समीकरण आपको सत्ता तक पहुँचा दे, वहाँ पर समझिए आपकी जरूरत सबसे ज्यादा है। नीतीश कुमार कम से कम इस पूरी की पूरी पंक्ति को एक तरीके से जी रहे हैं अपने पूरे पॉलिटिकल करियर में, और इसी का फायदा उन्हें यहाँ पर मिलता हुआ नजर आ रहा है। और यही वजह है कि नौवीं बार नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री होंगे। आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपको पसंद आया, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।